दोस्तों, वो था साल 2019 और दिन था एक मार्च। पूरे दुनिया के लिए ये एक आम दिन था, लेकिन साउथ एशिया में दो बड़े देशों के बीच जो कुछ भी होने वाला था, वो एक बड़े जंग की शुरुआत थी, क्योंकि पाकिस्तान और भारत एक बार फिर से आमने सामने थे। इस बार जंग की वजह बनने वाले थे विंग कमांडर अभिनंदन। भारत का इरादा बिल्कुल साफ़ था कि वो अपने कमांडर को वापस लाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, लेकिन इस पर पाकिस्तान क्या करने वाला था खुद पाकिस्तान को भी नहीं पता था। उधर वाघा बॉर्डर पर होने वाले रोज़ाना परेड को भी रोक दिया गया था। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये सोच लिया था कि अगर अभिनंदन वापस नहीं आएँगे तो एक बहुत बड़ा फैसला लिया जाएगा। लेकिन रात के आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर पाकिस्तान ने विंग कमांडर अभिनंदन को वापस कर दिया। अभिनंदन कुल अंठावन घंटे पाकिस्तान की हिरासत में रहे। लेकिन इन सब में एक सवाल अभी भी बना हुआ है कि पाकिस्तान ने अभिनंदन को भारत को सौंप दिया, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी का साफ़ कहना था कि वो अभिनंदन को भारत को वापस नहीं देंगे। आखिर इन दोनों देशों के बीच कौन सा ऐसा सीक्रेट शतरंज खेला गया, जिसे आज भी सीक्रेट रखा गया है? तो चलिए आपको बताते हैं सब कुछ इस वीडियो में। दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है पुलवामा अटैक के बाद। जब पाकिस्तान सो रहा था, तब भारत ने पाकिस्तान के साथ कुछ ऐसा किया कि सोते हुए पाकिस्तान के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई। दरअसल 14 फरवरी 2019 को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पे आतंकवादी हमला होता है, जिसमें देश के 40 जवान शहीद हो गए। इसी के जवाब में भारत ने भी प्लान बना लिया था कि वो पाकिस्तान को सबक सिखाएगा। इसीलिए उसके दो हफ़्ते बाद यानी कि 26 फरवरी को रात में इंडियन एयरफोर्स ने बालाकोट एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया, जिसमें भारतीय एयरफोर्स पाकिस्तान के 80 किलोमीटर अंदर घुस गई और वहाँ मौजूद आतंकवादियों के ऊपर बमबारी की, जिसमें आतंकवादियों के कई सारे अड्डे तबाह हो गए। इससे पहले कि पाकिस्तान को इस बारे में पता चल पाता, इंडियन पायलट्स वापस अपने देश आ गए। सुबह जैसे ही इस बारे में पाकिस्तान की जनता को पता चला तो पूरे पाकिस्तान में विरोध होने लगा, जिसके बाद पाकिस्तानी आर्मी और पाकिस्तानी सरकार भी दबाव में आ गई और इसी के जवाब में सुबह नौ बजकर बावन मिनट पर पाकिस्तानी एयरफोर्स इंडिया के अंदर घुसकर हमला करने की तैयारी कर चुकी थी। इधर भारतीय सेना ने डिटेक्ट भी कर लिया था कि पाकिस्तान से 10 एफ सिक्सटीन फाइटर जेट भारत पर हमला करने के लिए निकली हैं। जैसे ही ये लड़ाकू जहाज़ भारतीय सीमा में घुसे तो उनके ऊपर ज़मीन से हमला करना शुरू कर दिया गया, जिसके चलते नौ लड़ाकू विमान को वापस पाकिस्तान में जाना पड़ा। इसी बीच पाकिस्तान के एक एफ़ सिक्सटीन ने भारत के ऑयल स्टोर को उड़ाने की कोशिश की। इसी के चलते भारत की तरफ़ से मिग ट्वेंटी वन निकला। इसे चला रहे थे हमारे जाबाज सिपाही विंग कमांडर अभिनंदन। आसमान में इन्होंने दुश्मन को ज़बरदस्त टक्कर दी। इसी दौरान हवा में ही इन दोनों के बीच लड़ाई हुई। इस लड़ाई में एफ़ सिक्सटीन के परखच्चे उड़ गए। हालाँकि बाद में मिग ट्वेंटी वन भी क्रैश हो गया। लेकिन अच्छी बात ये थी कि सही समय में अभिनंदन ने खुद को इजेक्ट कर लिया और पैरासूट से नीचे आने लगे। वो ज़िंदा तो बच गए, लेकिन वो पैरासूट में होने की वजह से भारतीय सीमा में नहीं बल्कि पाकिस्तानी सीमा पर लैंड हो गए। अभी घायल अभिनंदन ज़मीन पर ही पड़े थे, तभी वहाँ कुछ गाँव वाले आ जाते हैं। अभिनंदन ने उन लोगों से पूछा कि ये भारत है या फिर पाकिस्तान? गाँव वालों ने कहा भारत है। अभिनंदन ने फिर कहा भारत माता की जय, लेकिन इस पर गाँव वालों ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर उन्होंने गाँव वालों से पूछा कि ये भारत का कौन सा इलाका है? इस पर एक शख्स ने कहा होरान गाँव पीओके।
ये गांव भारतीय सीमा से सात किलोमीटर दूर था। अभिनंदन ने कहा, मेरे पीठ पर चोट लगी है, क्या थोड़ा सा पानी मिलेगा? ये सुनकर वो लोग पाकिस्तानी आर्मी जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। अभिनंदन ने अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकाल ली और वहां से भागने लगे। पीछे से गांव वाले लगातार उनके ऊपर पत्थरबाजी कर रहे थे। कुछ देर के बाद अभिनंदन एक तालाब किनारे पहुंचे। तभी वहां पाकिस्तानी आर्मी के कुछ जवान आ जाते हैं और अभिनंदन को वहां से लेकर चले जाते हैं। इन जवानों ने पूछा कि आप कौन हैं, तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं विंग कमांडर अभिनंदन हूँ। अभिनंदन की ये वीडियो वायरल भी कर दी गई, जहां उन्हें चाय पीता हुआ दिखाया गया और एक ऑफिसर उनसे लगातार सवाल कर रहा है। लेकिन कमाल की बात तो ये है कि अभिनंदन उनके सामने बिल्कुल भी नहीं झुके। उनके चेहरे पर जरा भी सिकन नहीं था। उन्हें पता था कि उनके साथ पूरा देश है, अगर उन्हें जरा भी खरोच आई तो पाकिस्तान का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। लेकिन भारत भी अपने इस सैनिक को बचाने के लिए पीछे नहीं हटने वाला था। अभिनंदन का वीडियो वायरल होते ही भारत सरकार एक्टिव हो गई। तुरंत विदेश मंत्रालय ने एक्शन प्लान बनाया और पाकिस्तान को संदेश भिजवाया गया कि वो जनेवा संधि के अनुसार अभिनंदन को वापस कर दें। दरअसल जनेवा संधि के तहत किसी भी युद्ध बंदी को परेशान नहीं किया जा सकता है, न ही उन्हें मारा पीटा जा सकता है। भारत ने पाकिस्तान को संदेश भिजवाया कि अगर अभिनंदन को कुछ भी हुआ तो ठीक नहीं होगा। भारत ने पाकिस्तान के ऊपर कई तरह के दबाव बनाने शुरू कर दिए। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के पास पूरी दुनिया से फोन आने लगे। वो सभी लोग उनसे लगातार ये बात कह रहे थे कि अभिनंदन को वापस भेज दो, भारत बहुत ज्यादा गुस्से में है। अमेरिका ने तो पाकिस्तान को साफ कह दिया कि भारत झुकने के मूड में नहीं है, अगर भारत गुस्सा हो गया तो बात युद्ध तक पहुंच सकती है। इस बीच चीन ने भी ऑफर दिया कि वो भारत और पाकिस्तान से इस मामले में बात कर सकता है, लेकिन हमें अच्छे से पता है कि चीन का झुकाव हमेशा पाकिस्तान की तरफ रहता है, इसीलिए भारत ने चीन को ऐसा करने से मना कर दिया और कहा कि हम ये डील करने में सक्षम हैं। तभी पाकिस्तान को एक खबर मिलती है कि भारत ने नौ मिसाइलें उनकी तरफ तैनात कर दी है और भारत का एयरफोर्स भी तैयार है, वो कभी भी हम पर हमला कर सकते हैं। इस बात को लेकर पाकिस्तान की हालत खराब होने लगी, जिसके बाद पाकिस्तान ने आनन फानन में ये फैसला किया कि वो अभिनंदन को वापस कर देंगे। इस बात की खबर इमरान खान ने पार्लियामेंट में दी, जिसके बाद पूरे भारत में खुशी की लहर दौड़ गई। हर कोई इसे भारत की एक बड़ी जीत के तौर पर देख रहा था। भारत सरकार ने पाकिस्तान से कहा कि अभिनंदन को लेने के लिए एक जहाज इस्लामाबाद जाएगा, लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा करने से मना कर दिया और कहा कि वो वाघा बॉर्डर के जरिए अभिनंदन को भारत में एंट्री करवाएंगे। जिसके बाद रात को नौ बजकर इक्कीस मिनट पर अभिनंदन भारतीय सीमा में दाखिल हुए, जिसके बाद भारत एक बार फिर से पाकिस्तान से जीत गया।